लाना तू कहिया से हार जाई, ए जान तुहरे ला हम जहर खा के मार जाई, ए जान तुहरे ला हम जहर खा के मार जाई। हे जान बोला ना तू कहिया से हार जाई, ए जान बोला ना तू कहिया से हार जाई, ए जान तुहरे ला हम जहर खा के मार जाई, ए जान बोला ना तू कहिया से हार जाई। नहीं मन घर आवे ना बलम मन माटी करेला, खिबो ठल लिया जब लगाइला बवाल हो खेला, खिबो ठल लिया जब लगाइला बवाल हो खेला। कि शौचालय बनावाई लिहा ए चिंटू के पापा, शौचालय बनावाई लिहा पप्पू के पापा, शौचालय बनावाई लिहा। कि स्वास्थ्य मिशन अइले देश के सुधारे के।
नमस्कार दोस्तों, आज news spandan की Abhinav_bhentvarta में हमारे बीच में हैं दिलीप कुमार प्रजापति उर्फ Dilip_Raja, ग्राम सरोरा खुर्द, पोस्ट सरोरा कला, जनपद सीतापुर के निवासी। ये भोजपुरी के अच्छे जानकार हैं। इनकी मातृभाषा अवधी है, फिर भी इन्होंने भोजपुरी को सीखा ही नहीं बल्कि भोजपुरी के गीत लिखे जिन्हें बड़े-बड़े राइटर्स ने अपने सुरों से सजाया है और इन्होंने स्वयं भी बहुत से गीतों को लिख करके उन्हें उनकी बाकायदा प्रॉपर तरीके से शूटिंग कराई है। अ, दिलीप जी, आपसे हमारा पहला प्रश्न है, अ, आप भोजपुरी से आपका कोई खास इतना स्नेह न होते हुए भी आप भोजपुरी के एक इतने अच्छे राइटर कैसे बने और भोजपुरी के प्रति आपके अंदर इतना लगाव कैसे उत्पन्न हुआ?
नमस्कार, प्रणाम, राम राम सब भाई लोग के। मैं आपको भी धन्यवाद देना चाहता हूँ क्योंकि आपने जो है मुझे इस काबिल समझा और इस मंच तक लाने में आपकी भी बहुत सहानुभूति रही है। मेरा मानना है, मैं ये बात बताना चाहता हूँ कि मुझे सबसे ज़्यादा सबसे प्रिय भाषा भोजपुरी लगती है। कारण इसलिए है कि भोजपुरी भाषा जो है एक लचकदार भाषा है।
मनमोहक भाषा है, इसलिए मुझे भी जो है पसंद आ गई। मैं बचपन से ही भोजपुरी गाने सीखता था, देखता था और भोजपुरी गाने सुनता था। फिल्म भी भोजपुरी मैंने देखी, तो मुझे लगा कि मुझे जो है इस क्षेत्र से रुचि है तो मुझे इस क्षेत्र से जुड़ना चाहिए। मैंने इस क्षेत्र को चुना और इस क्षेत्र के लिए काम किया और मैंने अन्य राइटरों को भी देखकर जो है गाने लिखे, देखे कि कैसे वो लिखते हैं, क्या करते हैं, मुखड़ा अंतरा कैसे लिखते हैं। मैंने उनको देखा, समझा, फिर अपने आप से किया। एक बार दो बार किया, गलत हुए, फिर से जो है सही तरीके से गाने लिखने चालू कर दिए। और मैंने अपने लिखे हुए गाने भी खुद गाए हुए हैं, क्योंकि हमारी आवाज़ जो है थोड़ा पतली नहीं है, थोड़ा स्वास्थ्य भी ख़राब रहता है, इसलिए जो है हमारे गाने अच्छी तरीके से सूट नहीं हो पाए। कोई ऐसी बात नहीं कि टेक्निकल प्रॉब्लम है, लेकिन प्रकृति ने जो है मुझे इतनी इतनी अच्छी आवाज़ नहीं दी है, इसलिए। लेकिन मैं ये दावा कर सकता हूँ कि मैं अच्छे से अच्छे गाने लिख सकता हूँ।
आपसे दूसरा प्रश्न है, आप अवध क्षेत्र में रहते हैं, आपकी क्षेत्रीय भाषा अवधी है, फिर आप भोजपुरी का इतना अच्छा शब्दकोश कैसे जुटाए ताकि जो है भोजपुरी के गीत लिखने की कला आप में आ सकी और आप अच्छे अच्छे भोजपुरी के गीत लिख पाते हैं। हमारा आपसे प्रश्न है कि इनके लिए आप शब्दकोश या भोजपुरी के भाषा को आप किस तरह से सीखे?
देखिए भैया, ये एक प्रकार का जो है जुनून होता है जो हर व्यक्ति में होता है। मेरे अंदर भी है, आपके अंदर भी है, Chandrashekhar भैया के भी अंदर है। ये जुनून होता है। और मेरा मानना है, आप भी जानते हैं कि आवश्यकता आविष्कार की जननी होती है, कि अगर किसी के पीछे, अगर दिल से, अगर किसी भी कार्य के पीछे आप लग जाएंगे तो वो कार्य अपने आप सफल होता दिखेगा आपको। अब हमने गाने लिखने चालू किए, अच्छे अच्छे शब्दकोश आते गए और हमने जो है अपने शब्दों से उन गानों को अच्छे अच्छे तरीक़ों से सजाया और उनको अच्छी तरीके से मोटिवेट किया। और अब मैं अच्छी भली भांति जो है अच्छे प्रकार के गाने भी लिख लेता हूँ।
दिलीप जी, एक आपसे हमारा निवेदन है कि आप कोई एक भोजपुरी का गीत हमारे श्रोता बंधुओं के लिए सुनाएं।
हाँ जरूर, जरूर। नहीं मन घर आवे न बलम मन माटी करेला, खिबो ठलिया जब लगाइला बवाल हो खेला, खिबो ठलिया जब लगाइला बवाल हो खेला, कि माने नहीं मन घर आवे न बलम हन माटी करेला, कि मन नहीं मन घर आवे ना बलम मन माटी करेला। खिबो ठलिया जब लगाइला बवाल होखेला। कि उठल लिया जब लगाइला बवाल होखेला।
दिलीप भैया जी, आपने कई तरह के कॉमेडी शो बनाए जिसमें आप अपने गांव के ही कलाकारों को का नाट्य मंचन किया। ये आपके अंदर प्रेरणा कहाँ से जगी है और आपने एक बहुत अच्छा सा भोजपुरी में एक कॉमेडी तैयार करके उसका मंचन किया है जो यूट्यूब चैनल पर बहुत ही ज़्यादा वायरल हुआ। ये आपके मन में कहाँ से विचार आया कि आपने जो है उसके आप यहाँ के गांव के कलाकारों को भोजपुरी में आपने ट्रेनिंग दी, तैयार किया, फिर उसकी शूटिंग की, फिर उसको जो है अपलोड किया, ये सब कैसे संभव हो पाया?
देखिए भैया जी, सबसे पहले तो मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ अपने गांव को, क्योंकि हमारे गांव में जो होता है ना कि अगर कोई त्यौहार हो तो उसको बड़ी फलपूर्वक, बड़ी उत्साह के रूप में उसको मनाया जाता है। हर त्यौहार को एक जो है सांस्कृतिक कार्यक्रम के रूप में मनाया जाता है। तो अच्छे अच्छे नाट्य प्रदर्शन होते हैं, अच्छी अच्छी जो है झांकियाँ दिखाई जाती हैं। इससे जो है हम युवाओं को और गांव के अन्य बच्चों का और हम जैसे बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जिनको जो है प्रोत्साहन मिलता है। हम लोग जब देखते हैं तो उसमें जो है एक आत्मविश्वास पैदा होता है कि हम भी कुछ कर सकते हैं अपने लिए। तो हमने जो है छोटी छोटी शॉर्ट फिल्में उनको देखते हुए अपने गांव की उन्नति को जो है ऊपर ले जाने के लिए, अपने गांव को, समाज को उठाने के लिए मैंने छोटे छोटे शॉर्ट फिल्म बनाए और इसमें जो है मैंने अपने गांव के ही लड़कों को जो है प्रोत्साहित किया ताकि जो है आगे समाज में आकर कुछ काम या जो है आगे बढ़कर जो है ऊंचाइयां छू सकें।
आपके भोजपुरी गीतों ने स्वच्छता जागरूकता अभियान में बहुत बड़ा योगदान दिया है। जब सीतापुर ज़िले को खुले में शौच मुक्त किया जाना था, उस दरमियान आपने बहुत से भोजपुरी में गीत लिख करके लोगों के अंदर जन जागरूकता अभियान को सफल बनाने के लिए योगदान दिया था। और आपके बहुत से गीत गांव में ऑडियो और वीडियो में बजाए भी जाते थे और आप गांव में जा कर के लोगों के बीच में अपने गीतों के माध्यम से लोगों को जागरूक भी करते थे। उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
स्वच्छता अभियान को जब मोदी जी ने इतनी सीरियस से लिया तो मैं भी एक तो भारत का नागरिक हूँ, मेरा भी उत्तरदायित्व बनता है कि देश के लिए कुछ अच्छा काम करूँ, आपका भी उत्तरदायित्व बनता है। तो मैंने जो है अपने गीतों के माध्यम से जा जाकर गांव में जहाँ पे स्वच्छता अभियान की कैंपें लगी, वहाँ जाकर अपने गीतों के माध्यम से स्वच्छता पर एक दो गाने गाए और समाज को जागरूक किया। इसके लिए हमारे जिसको बोलते हैं आईडीओ साहब, जिनका नाम है रामपाल वर्मा, उन्होंने प्रोत्साहित भी किया था मुझे और मुझे हर जगह ले जाकर गांव-गांव में उन्होंने समाज को प्रोत्साहित करने के लिए कहा, तो मैंने किया। और आप लोगों का आशीर्वाद तो है ही है हमारे साथ। कि शौचालय बनावाई लिहा ए चिंटू के पापा, शौचालय बनावाई लिहा पप्पू के पापा, शौचालय बनावाई लिहा। कि स्वास्थ्य मिशन अइले देश के सुधारे के, हाय तू सुधार जइहा घर के सुधारे में। स्वास्थ्य मिशन अइले देश के सुधारे के, है तू सुधार जइहा गाँव के सुधारे में। कि गाँव सुधर जाई बजेले बाजा शौचालय बनवाई दिहा ए पप्पू के दादा, शौचालय बनवाई दिहा चिंटू के पापा, शौचालय बनवाई दिहा।